तो ये हैं rajat dalal, जिन्होंने देश के लिए पावर लिफ्टिंग में 14 मेडल जीते हैं और ये जाने माने फिटनेस इन्फ्लुएंसर भी हैं।
ये आपने बाइक गिरते हुए देखी?
हाँ, बाइक गिरते देखा ना।
मैं ना गवार नहीं हूं और मैं बहुत प्यार से बात करता हूँ, तो प्यार से रहो।
ऐसा है सारे देश में चला कि एक बाइक गिरी।
जहां सब देख रहे हैं ना तो हिसाब से बात करो, दो मिनट में भूत बना दूंगा।
चाहे bigg boss की टीम बहुत चाहेगी इसको ग्लोरीफाई करना, because वो एंड में ऐसे लोगों को निकालते हैं जिससे उनको बहुत सारी टीआरपीज मिले। पर मैं बता रहा हूँ, जिस तरह का इंसान है, जिस तरह की इसकी मानसिकता है, ये दो हफ्ते से ज्यादा नहीं टिक पाएगा, ऐसा कुछ कांड करेगा।
अब मैं बोलता हूं तेरे को, मिल मेरे को कई बार।
दोस्तों, bigg boss जैसे बड़े रियलिटी शो में rajat dalal जैसे क्रिमिनल माइंडसेट के इंसान को कास्ट करना क्या सही है? जिसका इन्फ्लुएंस इतना खराब है यंग माइंड्स के लिए, क्या उसको कास्ट करना इस शो में सही है? ऐसे इंसान को जो किसी को बुली करता है, लोगों को हरास करता है, ट्रैफिक रूल्स तोड़ता है, अपनी एरोगेंस खुलेआम दिखाता है, ये बोलता है कि पुलिस उसके जेब में होती है, ऐसे इंसान को इतना बड़ा platform देना क्या सही है?
जब हाथों में हथकड़ियां पड़ गई ना तो सबने नाम सर्च भी करा और चीजें शेयर भी करी।
क्या salman khan एंडमॉल कलर्स और jio cinema से एक बड़ी गलती हो गई है जो उनके चैनल को डुबो सकती है, या जो पॉपुलर पर्सपेक्टिव है वो नहीं, जो मेरा पर्सपेक्टिव है वो जानने की जरूरत है हम सबको। मेरी प्रिडिक्शन क्या है इस कास्टिंग के बाद अब होगा क्या? मैं एक प्रिडिक्शन करने जा रहा हूं, मैं एक प्रिडिक्शन करने जा रहा हूं और मैं आपको एक अलग पर्सपेक्टिव देने जा रहा हूं कि क्यों जो पॉपुलर पर्सपेक्टिव है rajat dalal की कास्टिंग को लेकर शायद वो गलत साबित हो जाए। ये वीडियो देखना और शायद आपको ये अलग पर्सपेक्टिव ठीक लगे। पहले जिन लोगों को नहीं पता bigg boss के बारे में, जिनको नहीं पता rajat dalal के बारे में, उनको सारांश में बता देता हूं। bigg boss बहुत बड़ा रियलिटी शो है, यहाँ कई कंटेस्टेंट आते हैं डिफरेंट बैकग्राउंड से, सौ से भी ज्यादा कैमराज उनकी हर चीज को देखते हैं, समझते हैं। और bigg boss की एडिटिंग टीम जहां क्लेम करती है कि 24 आवर्स ये bigg boss चलता है, पर जो एक घंटे का एपिसोड कलर्स पे आता है उसमें अच्छी खासी तड़का लगा के आपको एक स्टोरी परोसी जाती है जिससे टीआरपीज आए। और टीआरपीज ही एकमात्र वजह है कि bigg boss में ऐसे सेंसेशनल कंटेस्टेंट्स आए हैं पहले भी, जिनका बैकग्राउंड अगर आप जानेंगे तो आपको लगेगा ऐसे लोगों को ये platform कैसे मिला। पर bigg boss में होता ही है क्योंकि वो ऐसे कंटेस्टेंट को कास्ट करते हैं जो झगड़े, जो वहां सेंसेशनलिज्म क्रिएट करे और उनको टीआरपीज मिले। वीकेंड के वार पे salman khan को डांट मारे
तेरी हर रिपोर्ट आ चुकी है मेरे पास। यहां पे आप जनाब से बात करने को आता हूं और पहली दिन पे तूने मुझे तू तड़ाके पे ले आया, because you deserve it man.
और कहीं ना कहीं bigg boss टीम ही, bigg boss शो ही सही साबित हो जाए और कंटेस्टेंट और गलत कर रहा है तो गलत और सही कर रहा है तो सही दिखे।
अब मैं बोलता हूं तेरे को, मिल मेरे को कई बार।
तो rajat dalal कौन है? rajat dalal अगर bigg boss में आ रहा है तो ये एक बड़ा विषय क्यों है, एक डिबेटेबल टॉपिक क्यों है? rajat dalal ऐसा इन्फ्लुएंसर है जो किसी की नहीं सुनता, जो एक गलत प्रेसिडेंट सेट कर रहा है बार बार। और टाइमलाइन देखी जाए तो जहां उसने कुछ ढोंगी साधुओं को पकड़ा,
हनुमान चालीसा सुना दो। क्यों नहीं पढ़ते? गायत्री मंत्र आता है?
अनपढ़ हो।
उनको दहशत दी, उनको बेसमेंट में बंद किया, उनको मारा पीटा, एक दूसरे से थप्पड़ पड़वाए।
ऐसे वाले थप्पड़ मारने। अरे कपड़े उतार, इन्हें हनुमान चालीसा नहीं आती। तुम चलो बताओ कौन से भगवान के चार सिर होते हैं? राम के भाई का नाम क्या था? तुम हिंदू नहीं हो ना? तुम हिंदू नहीं हो तो हिंदू बन के राम हो।
सीधा साधा बोले तो कानून को अपने हाथ में लिया। अब जब कानून को उसने अपने हाथ में लिया और लोगों ने उसको शाबाशी दी तो उसको मोटिवेशन मिली कि ये सब करके तो उसको बहुत सारी ग्लोरी मिल रही है। पावर लिफ्टिंग में उसने भारत का नाम रोशन करने की कोशिश करी, पर वहां उसको किसी ने नहीं पूछा। पर ये सब करके उसको जिस तरह लोगों ने शाबाशी दी और जिस तरह से उसको लोगों ने फॉलो करना शुरू किया, उसको लगा कि शायद ये रास्ता ठीक है। और फिर वो ऐसे कारनामे करता गया जहां उसने एक के बाद एक अपने गुरूर के चलते और फॉलोअर्स के चलते ऐसी चीजें करी जो अनलॉफुल थी, जो एक गलत इन्फ्लुएंस समाज में लेकर आती हैं ऐसी कुछ चीजें,
आप रियल लाइफ बनाओ, हम रियल लाइफ में आपका भी बनाएंगे।
जिसमें नोटेबली एक बार उसने टोल बैरियर को तोड़ते हुए अपनी गाड़ी दौड़ा दी।
आगे चलो। हाँ तो मैं क्या कहता वो यार टाइम
ओवर स्पीडिंग के कई मामले सामने आए हैं, रोड रेज के कई मामले सामने आए और सब लोग चौंके तो तब जब मैकडोनल्ड्स जैसे तीन दशकों से वो ब्रांड हमारे धरती पे और हमारी जो भी ब्रांड हमारे यहाँ आता है वो एक इमेज क्रिएट करता है पूरे वर्ल्ड में, आ, पर उसने उस ब्रांड को भी अब्यूज किया, उसके स्टाफ को हरास किया, बुली किया और उनके रूल रेगुलेशंस मानने से इनकार किया।
भाई कह रहा है जो ब्लॉग बनाया था उसको डिलीट कर दो, पर मैकडी की हम तो ये बनाएंगे। लिखा कहाँ पे? अरे मेरा फोन मेरा कैमरा। दो बजे क्लोज होता है, दो बजे क्लोज होता है भाई।
यही नहीं कि राजस्थान विधानसभा का फेक स्टिकर एमएलए का लगाकर वो जब गाड़ी में घूमा तो उस पर पेनल्टी पड़ी, पर वो बाज नहीं आया। ध्यान लोधा अठारह साल का बच्चा, उसने जब एक रील बना के उसको रोस्ट करने की कोशिश करी तो उसने उसको उठक बैठक करवाई। पेरेंट्स का माने, उसकी फैमिली का माने तो उसके मुंह पे गोबर मला गया। जब मार पीट के और दहशत के कारण वो बेहोश हो गया तो उसको जगाने के लिए उस पर पेशाब करा गया, ऐसा ध्यान लोधा का कहना है, जिसको अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ गया इस इंसिडेंट के बाद।
कोई बात नहीं बेटा, कुछ नहीं हुआ, शांत हो जाओ।
और एक बयान के मुताबिक rajat ने कुछ ऐसा कहा था,
मेरे को धमकी दिए, बोले अगर पुलिस में गए या मेरा नाम दिया किसी को, किस कोई भी आगे आया ना तो किसी को छोड़ूंगा नहीं। हमको परिवार को भी मारने की धमकी दी है।
इस तरह डराना धमकाना और ये बोलना कि पुलिस मेरी जेब में है, इससे पता चलता उसका हौसला कितना बढ़ गया था।
कुछ टाइम बाद rajat dalal उस लड़के को अपने घर पर छोड़ देता है एक धमकी के साथ, मैं उसको जान से मार देता पर ये छोटा है इसलिए छोड़ रहा हूँ। मैं हरियाणा का जाट हूँ, मेरी बड़ी पहुंच है, यहाँ मेरा कोई नहीं बिगाड़ पाएगा, पुलिस मेरी जेब में होती है।
अब सोशल मीडिया पे कई लोगों ने इसके बारे में बात करना शुरू किया। कई लोगों ने जिन्होंने पहले उसको शाबाशी दी थी वही लोग अब उसके पीछे बढ़ गए थे, क्योंकि उनको समझ में आ रहा था ये इंसान किस हद तक जा सकता है और कल को उनका भी बेटा हो सकता है, उनका भाई हो सकता है, उनकी बहन हो सकती है, किसी के साथ कुछ भी हो सकता है। जब उसने कैरी मिनाटी जैसे बड़े यूट्यूबर को नहीं छोड़ा, उसको थ्रेटन किया,
भाई देखो मैं इतना लिख के ले लो, मैं छोड़ने वाला हूँ। मैंने आपको कुछ नहीं कहा तो मैं बस मेरा स्टैंड लूंगा। अपने खाली व्यूज के लिए मेरे बारे में कुछ नहीं बोल सकता। पॉसिबिलिटी तो बहुत अच्छा रहेगा इंसान के बच्चे की तरह समझ जाओ। ज्यादा से ज्यादा भाई क्या करोगे, केस डाल दो, डाल दो, जेल में करवा दोगे, करवा दो, कभी बाहर नहीं आऊंगा। पॉइंट नहीं है भाई, पॉइंट। पिछली बार कुछ गलतियां हुई हमसे, लोकेशन डाल दी, टाइम डाल दिया, जिसके चक्कर में उठ गए। हर बार थोड़ी होगी भाई, हर बार थोड़ी होगी।
लाइव थ्रेट दिया, बकायदा एक बड़ा सा लंबा चौड़ा वीडियो बना के। तो इमेजिन करिए कि लोगों को समझ में आ गया था कि ये सही नहीं हो रहा, पर तब भी कुछ लोगों ने उसको अपना platform दिया, उसके हौसले को और बढ़ाया और अभी तक वो platform उसको मिलता रहा। और कहीं ना कहीं उसकी गलतियों को छुपाने की कोशिश की गई, ये बोला गया कि वो सीख रहा है। पर जब एक ऐसा इंसिडेंट सामने आया जहां यूके जीरो सेवन राइडर के साथ जब वो रेस की बातें कर रहा था तो ये बोल रहा था जब मैं रेस लगाता हूं तो मैं ये नहीं देखता कौन है आगे पीछे, कोई मरे या जिए मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता।
कहीं कितनी भीड़ हो कुछ मेरे को लेना देना नहीं है, कोई मरे कोई जिए।
ये इंसिडेंट के बाद ही ठीक एक फेब वाला इंसिडेंट वायरल हुआ बाद में कुछ एक दो महीने पहले, जहां ये देखा कि कैसे शोरूम से एक निकाली हुई गाड़ी जो ट्रायल पे rajat चला रहा था, उसमें ओवर स्पीडिंग तो कर ही रहा था, 140 की स्पीड तो क्रैक करी, साथ में जब एक बाइकर को हिट हुआ, साथ में बड़ी महिला ने बोला कि भाई उस बाइकर को लगी है, उसने कहा छोड़ो ये तो हमारा रोज का काम है, और वहां से निकल गया। तो ऐसे इंसान को bigg boss में कास्ट करना सही है गलत है?
तो ये हैं rajat dalal, जिन्होंने देश के लिए पावर लिफ्टिंग में 14 मेडल जीते हैं और ये जाने माने फिटनेस इन्फ्लुएंसर भी हैं। सो rajat, कमाल की बात यह है कि जब आपने देश के लिए इतने मेडल जीते हैं तब कोई नहीं जानता था आप, लेकिन जैसे आपकी कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई है, आ?
जी सर,
तो इससे पहले हम ये बात करेंगे कि bigg boss में कास्ट करना rajat dalal को कितना सही है और कितना गलत, उससे पहले मैं आपका ध्यान एक और बात पे लेके जाना चाहता हूं। देखिए, rajat तो कैसे भी किसी भी रास्ते से फेम को पा गया, bigg boss तक पहुंच गया, पर एक बात बोलूं, ये रास्ता कई बार आपको बहुत महंगा पड़ता है। और अगर आपको सही ढंग से इन्फ्लुएंस कमाना है, सही ढंग से एक रेवेन्यू स्ट्रीम ऐड करनी है, तो आप अपनी डिजिटल अथॉरिटी बनाएं। और अगर आप समझना चाहते हैं ये बनती कैसे है, कैसे डिजिटली अपनी अथॉरिटी बना के आप रेवेन्यू अर्न कर सकते हैं, वो भी सही ढंग से वैल्यू देकर, जैसे आपकी गुडविल बने, तो आप मेरा न्यूज़लेटर ज्वाइन कर सकते हैं। मैं वापस आता हूं, आपका ध्यान खींचता हूं वापस वीडियो पे कि bigg boss में rajat dalal को कास्ट करना कितना सही कितना गलत है। देखिए, पॉपुलर पर्सपेक्टिव है कि नहीं होना चाहिए। एक और चीज है कि जुडिशरी, बहुत सारे केसेस चल रहे हैं rajat पे, जुडिशरी अभी तक सजा नहीं दे पाया, कुछ दिन हवालात की उसने चक्कर काटे, पर ये मजाक का विषय बन गया है। salman khan ने बहुत मजाक कर दिया इस पे ऑलरेडी। जब rajat की इंटरव्यू हुई तो rajat ने भी कहीं ना कहीं यही बातें करी, मजाक का विषय बनाया हवालात में जाना। In spite of his crimes being utterly obnoxious, but क्या bigg boss का कास्ट करना rajat को सही है गलत है, फिर से ये क्वेश्चन पूछना चाहता हूं। आप अपनी टिप्पणी जरूर देना, पर मेरा पर्सपेक्टिव जरूर लेना। देखिए, अभी तक उसको कोई सजा नहीं हुई है तो bigg boss उसको कास्ट कर सकता है, बट एक और चीज है ना गाइस, एक और चीज ये है, अभी तक जब भी उसको कुछ भी बोलो तो उसके पास एक जवाब होता है, उसके पास एक अलग स्टोरी होती है। ध्यान लोधा की माँ ने, उसकी फैमिली ने चाहे कुछ भी बोला, पर जो rajat का बयान था वो बिल्कुल टोटली ऑपोजिट था।
है कि मैंने किसी के मुंह पे पेशाब करा है, एक जगह आया मैंने ब्रूटली किसी को मारा है, और एक था मैंने किसी से स्टूल साफ कराया है। मैं भी भाई इंसान हूँ और ये इंसानों वाले काम नहीं है, ये मेरे को बहुत अच्छे से चीज़ पता है।
वो हर चीज में अपनी सफाई बड़े आराम से देता है, बड़े आराम से देके निकल जाता है। अब मैं आपको एक नया पर्सपेक्टिव देना चाहता हूं, जहां आप bigg boss को शेम ऑन bigg boss कह सकते हो। मैंने भी किया, first reaction was that, but एक चीज जरूर बोलूंगा, ये तेजिंदर पाल बग्गा वाला जो teaser जिसमें तेजिंदर को उसने बोला कि मैं तेरा भूत बना दूंगा, इससे मुझे एक बात तो समझ में आ गई। जहां उसने पूछा कि क्या आपने देखा था बाइक वाले को गिरते हुए, वो उसी इंसिडेंट की बात कर रहे थे जो ट्रायल पे वो लेकर गया था कार को, ओवर स्पीड करता बाइकर को हिट कर गया था। तो उसने कहा आपने देखी है? तेजिंदर ने जब उस इंसिडेंट की बात करी तो उसने कहा कि आपने देखा है क्या बाइक को गिरते हुए?
आपने बाइक गिरते हुए देखी?
हाँ, बाइक गिरते देखा ना।
मैं ना गवार नहीं हूँ और मैं बहुत प्यार से बात करता हूँ, तो प्यार से रहो।
ऐसा है सारे देश में चला कि एक बाइक गिरी।
जहां सब देख रहे हैं ना तो हिसाब से बात करो, दो मिनट में भूत बना दूंगा।
साहब।
तो ये जो सवाल है ना, ये जो पूछ के बड़ी आराम से सफाई देकर निकल जाता है rajat, अब इसको इसका भुगतान करना पड़ेगा, क्योंकि अब ये तीन महीने यहां गुजार नहीं पाएगा। सौ कैमरा के सामने इसकी सनक वाली बुद्धि और इसका असली माइंडसेट सब लोगों के सामने आ जाएगा। और फिर जब सारे कैमरा उसके इस बिहेवियर को, उसकी इसी मानसिकता को देखेंगे, कैप्चर करेंगे, तो किसको क्या सफाई देगा? पूछेगा कि क्या आपने देखा है, क्योंकि अब तो सब देखेंगे और हर चीज देखेंगे। और ऐसा सनकी माइंडसेट वाला बंदा ना बड़े टाइम तक छुपा नहीं सकता अपने रियल बिहेवियर को, अपनी सही मानसिकता को। और मैं आपको एक प्रेडिक्शन करके बोल सकता हूं कि एक या मुश्किल से दो हफ्ते ये टिक पाएगा, उससे ज्यादा नहीं। कि एक या मुश्किल से दो हफ्ते ये टिक पाएगा, उससे ज्यादा नहीं। चाहे bigg boss की टीम बहुत चाहेगी इसको ग्लोरीफाई करना, because वो एंड में ऐसे लोगों को निकालते हैं जिससे उनको बहुत सारी टीआरपीज मिले, पर मैं बता रहा हूं जिस तरह का इंसान है, जिस तरह की इसकी मानसिकता है, ये दो हफ्ते से ज्यादा नहीं टिक पाएगा। ऐसा कुछ कांड करेगा कि इसको निकालना bigg boss की टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, नहीं तो उनको तो थू-थू मिलेगी। साथ में किसी और के साथ भी बहुत कुछ बड़ा हादसा घट सकता है अगर ये इंसान घर में रहे। तो मेरी प्रेडिक्शन साफ है गाइस, जहां bigg boss का कास्ट करना, ऐसा बड़ा platform इस इंसान को देना गलत है, पर वहीं ये सही इसलिए है क्योंकि इसका असली चेहरा जब सबके सामने आएगा तो सबको पता चलेगा। ऐसे लोग बचते रहते हैं इसलिए क्योंकि उनकी क्लियर फुटेजेस नहीं होती, पर यहां अब ऐसा नहीं होगा। And I hope Bigg Boss की टीम कोई भी एडिटिंग ना करे, इसके असली चेहरे को सामने लाए। और वैसे भी एक केस है जिसके बेल ऑर्डर के हिसाब से उसको मंडे को पेशी करनी होती है। अब वो कैसे करेगा? वो तभी करेगा ना जब इसका यहाँ इसका जो स्टिंट होगा बहुत छोटा होगा, पर तब भी मुझे लगता है वीकेंड तक इसको रोकेंगे और सलमान इसको डोज देंगे।
अब मैं बोलता हूं तेरे को, मिल मेरे को कई बार।
I hope उस सेगमेंट में सलमान को डायलॉग कम परोसे जाए और सलमान एक रियल मैन की तरह इस बंदे को कुछ सही सबक दें।
सर मैं आपसे, सर एक मिनट, सर आपसे मैंने उस तरीके से दो मिनट
चले तू ना ये
सर आप नहीं।
You keep your voice down.
Anyway, आपकी क्या राय है? क्या आपको भी लगता है कि हाँ यहाँ bigg boss में घुस के आपका फर्स्ट रिएक्शन था कि गलत है, इसको ऐसा platform मिलना, बट bigg boss में यहाँ इसका असली चेहरा सामने आएगा और तब असली दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्या होता है आगे, पर I hope ऐसा platform सबको ना मिले, क्योंकि अगर ऐसे सबको platform मिलने लग गया ना तो हर कोई इसी के नक्शे कदम पे चलेगा और कहीं ना कहीं इसकी दुर्दशा इसी, इसी platform पे होनी चाहिए। तभी लोगों को समझ में आएगा कि आपको ऐसा platform तो मिल जाता है ऐसे कारनामे करके, पर आपको उसका सही टाइम आने पे भुगतान भी करना पड़ता है। मैं हूँ आकाश, आप देख रहे थे peepoye और मेरी एक ब्लंट ओपिनियन। सब कुछ करो पर अच्छा करो, और अच्छा करो तो बेखौफ करो। मैं हूँ आकाश, अब कुछ नहीं छुपेगा।